आज सुनिए वही दिनचर्या, अस्पृश्यता, घुटन और अकेले में खड़े रह जाने की नियति को झेलती एक आम स्त्री की कहानी, जिसे लिखा है डॉक्टर सूर्यबाला जी ने। तो शुरू करते हैं कहानी उत्तरार्ध। मैं उस औरत को हर रोज़ देखती हूँ, एक लत की तरह। मेरे बेडरूम की खिड़की से उसकी पूरी बालकनी दिखती है, बिल्कुल एक मंच की तरह, जिसमें छाया प्रकाश से तमाम शेडों के बीच वो साड़ी का पल्लू कमर से कसे तेज़ तेज़ आती जाती रहती है। चलती वो कभी नहीं, हमेशा बदहवास भागती सी ही है। एक तरफ से मंच पर एंट्री देती है और कला की खूबसूरती से नाटक की सारी अपेक्षाएं पूरी करती दूसरी तरफ से एग्जिट कर जाती है। शब्द संवादहीन इस नाटक में एक ज़बरदस्त कशिश है और ग्रिप भी। देखेंगे आप, देख लीजिए। आखिर इसी की प्रस्तुतियाँ और आकृतियाँ देखने के लिए सौ सैकड़ों के टिकट खरीद कर वातानुकूलित नाट्यगृहों में जाते हैं या नहीं? अरे आ गई, दोपहर ढली है ना अभी अभी। नाटक के उत्तरार्ध की घंटी बज गई। पूर्वार्ध के खंडित अंशों में वो चक्रघिन्नी सी कमरे से बालकनी, बालकनी से किचन, किचन से बाथरूम और बाथरूम से वापस गीले कपड़ों की बाल्टी लिए बालकनी पर आई थी और एक एक फटक फटक कर फैलाती वापस चली गई थी। हाँ, तो अब उत्तरार्ध में बालकनी पर खिंची डोर पर सूख गए हैं वे ही कपड़े। वो जल्दी जल्दी एक के बाद एक क्लिप चटकाती उतार रही है, फिर वहीं फर्श पर उन्हें फैलाकर तहाना शुरू कर देती है। अनजाने उसने खुद अपने पैर भी फैला लिए हैं। शायद पूर्वार्ध की एक्शन पैक्ड भूमिका निभाते निभाते वो काफ़ी थक सी गई है। चेहरा रोशन पर सूर्यास्त सा। धूप में तेजी से सूखे कुरकुराए तौलिए, चादरों, गिलाफ तथा उसके पति बहु बेटों के तमाम सारे कपड़े तहाने के साथ साथ उन्हें अलग अलग ढेरियों में रखना, ये बड़े बेटे के, ये छोटे के, ये पति के, पजामे, कुर्ते और बनियाइनें सारे एक से। उसे बिल्कुल समझ में नहीं आते। करे भी तो क्या, सब के सब अब एक नाप के हो गए हैं। नज़र न लगे दोनों के दोनों बेटे पिता से ही चौड़े सीने और भरपूर लंबाई पर गए हैं। पिछले कुछ दिनों से वो सारे कपड़े उल्टी सुल्टी गलत ढेरियों में तहा उनकी अलमारियों में रखने लग गई थी। तब एक तरफ से कपाट से कपड़े फेंकते बेटे चिल्लाते, क्या करती हो मम्मी, तुमसे ढंग से कपड़े तक नहीं रखे जाते। मेरी कपाट में छोटे की बनियानें और छोटे की कपाट में मेरा कुर्ता। दूसरी तरफ से पति झल्लाता, एक बच्चा भी कर ले इतना आसान काम भी तुमसे नहीं हो पाता।
वो झेप कर खसियानी सी हंसी हंस देती। हार कर सबके कुर्तों पजामों पर निशान मार दिए गए, लेकिन गलती तब भी न सुधरी तो सबको एक साथ ख्याल आया कि कपड़ों के निशान नहीं, उसकी नज़र की धुंधलाई लगती है। इसलिए एक अदद चश्मा खरीद लिया गया और वो कृतकृत्य हो वापस सही सही कुर्ते पाजामे और बनियाने अलगाने लगी। अभी भी तह लगाते वक्त वो आदतन पहले यूं ही आंखों के पास ला लाकर कपड़े पर लगे निशान पहचानने की कोशिश करती है, फिर न पहचान पाने पर हार कर चुपचाप चश्मा ढूंढने उठ जाती है। ढेरियां अलग कर उठते हुए अचानक दृष्टि कोने में रखी माँ की तस्वीर पर ठहर जाती है। माँ का सलवटी चेहरा, चश्मे की कमानी और उसके भीतर की वत्सली दृष्टि उसे साफ साफ नजर आती है। वो चिहुक कर अपने ऊपर से नीचे एक हलकोर सी उतरती महसूस करती है। गए साल उतरते आषाढ़ से पहले ही माँ चल बसी थी। असल में चश्मा लगा लेने की वजह से उसे माँ का चेहरा साफ साफ दिखने लगा है, पर उसे क्या महसूस होता है मालूम? मानो माँ को ही साफ दिखाई देने लगा है। और झुर्रियों के एक टोकरे में सिमटी ये माँ उसे बड़े दुलार से लगातार देखे जा रही है, पुचकार रही है, दुख सुख पूछना चाह रही है, पर उसे इतना समय कहाँ। वो उस सेहराती हलकोर से बचती जैसे कतरा कर निकल जाती है। वैसे भी घंटी बजी थी, बेटा होगा बड़ा वाला, आवाज़ पहचानती है वो। बहुत धीमे से बाहर घंटी पर पड़ा हाथ, लेकिन आवाज़ ऐसी जैसे फ़ौरन के फ़ौरन दरवाज़ा खुलना चाहिए। पता नहीं क्यों हमेशा उसे लगता है ऐसा। आ गया बेटे, वो कहना चाहती है, कभी कभी कह भी देती है, लेकिन अभी तक वो ठीक ठाक ये नहीं समझ पाई कि उसे ये कहना चाहिए या नहीं। ये भी कि बेटे के लौटने पर सही सही क्या कहना चाहिए, क्योंकि बेटे ने कभी उसका पूरा वाक्य या पूरा शब्द सुना समझा हो ऐसा नहीं लगता। चाय लाऊं? लेगा? ये भी कुछ बेतुका सा ही सवाल। चाय वो रोज ही लेता है, आगे पीछे, कहने पूछने का कुछ भी तुक नहीं। मालूम तो है लेगा, लेकिन ठीक ठीक वो कब लाकर रखे। बहू भी कभी थोड़े आगे कभी थोड़े पीछे। चाय की बात पर आप परेशान न होइए, मैं खुद ले लूँगी। बहू एक रिकॉर्डेड वाक्य बोल देगी, लेकिन वो हंसती हुई कहेगी, वाह मैं देती हूँ ना, कहकर खुद ला ला कर प्याले तश्तरियाँ सजाना शुरू कर देगी और बेटे बहू के साथ हंस हंस कर ज़बरदस्ती बोलना बतियाना शुरू कर देगी। आखिर अपने बेटे के प्रति अपनी माया ममता और सरोकार चिंता का प्रमाण और कैसे दे वो? बेटे बहू उसके सवालों का बराबर हाँ ना में जवाब देते रहेंगे, लेकिन जैसे ही वो कमरे से हटेगी दोनों चैन से पसर लेंगे हाथ पांव फैलाकर।
मंच पर तीसरी घंटी बजती है, पति है उसका। पूरे 28 सालों से ये घंटी इसी समय बजती आई है। फ्लैशबैक देखना चाहते हैं? तो इस घंटी के बजने के साथ ही जैसे मुर्गी का दरवाज़ा खुल पड़ता है और बच्चे पंख फड़फड़ाते चूजों से जहाँ भी खेलते पढ़ते होते हैं, छोड़ छाड़ पापा आ गए पापा आ गए का शोर मचाते दौड़ पड़ते हैं। पति के हाथों में कभी कचौरियों का दोना होता है, कभी मूंगफलियों का खोखा और कभी सिर्फ दो चार लेमन जूस। बच्चे किलकारी मार कर उछलते हैं और छीना झपटी शुरू हो जाती है। वो इठला कर बच्चों के बहुत ज़्यादा चिलबिल्ले होने की शिकायतें करती है और पति बड़े गुमान से डपट कर उन्हें दो चार मीठी फटकारें देकर तृप्त हो लेता है। जवाब में बच्चे माँ की शिकायतें करते हैं और पति के दिखावटी गुस्से पर वो मगन हो लेती है। मम्मी, मेरे कमरे के ड्रॉर से अमृतांजन लाई हो तुम? कट। बड़ा बेटा था। अपराधी भाव से स्वीकारने के साथ ही वो तत्क्षण चिंतित हो उठती है। तेरे सिर में दर्द है? नहीं, लीना के। अरे कब से? मुझसे कहा क्यों नहीं? ठहर, मैं आकर लगा देती हूँ। पूछो उससे दर्द ज़्यादा हो तो माथे पर गीली पट्टी। बेटा उसके सारे सहानुभूति प्रदर्शन के बीच अमृतांजन लेकर जा चुका है। अचानक एक अजीब सा ख्याल आता है। बेटे ने यह तो पूछा ही नहीं कि मम्मी तुम अमृतांजन क्यों लाई थी, क्या तुम्हें भी सिर में दर्द? अब पति लौटने पर सिर्फ दो पैक बियर के लेता है। पहले चाय लेता था, लेता नहीं लेते थे, दोनों नहीं चारों एक साथ। दोनों बच्चों को गर्म दूध का गिलास पकड़ा, वो अपना भी मग लेकर आमने सामने बैठ जाती है। फिर बच्चे बड़े हुए तो सिर्फ पति को चाय का मग पकड़ा, खुद बच्चों के साथ चाय पीने लगी। बच्चों के आने पर वो पापा के साथ चाय पी चुकी है, कहना उसे अखरता। लेकिन धीरे धीरे बेटों का टाइम ऊपर नीचे होने लगता, उनके साथ उनके यार दोस्त आने लगे और पति बेटों के बीच उसकी चाय गुम होने लगी। बहुत सारे दूसरे सिलसिले भी। पहले बातें थीं कि ख़त्म होने को नहीं आती थीं और अब बातें हैं कि शुरू होने को नहीं आती। हाथ मुंह धोकर पति ने कुर्सी खींची है, मतलब उसने सुबह का आधा पढ़ा अखबार उठा लिया है और अब उसे फ़ौरन बियर की झाग भरी गिलास चाहिए। वो फटाफट दो चार पापड़ भी सेक कर ला रखती है। पापड़ सेकते हुए वो बराबर सोचती रहती है कि उसे जल्दी से जल्दी बहू के पास जाकर उसका सिर दबा देना चाहिए। आखिर उसकी अपनी बेटी होती तो तो क्या वो हमेशा उसका सिर दबा पाती थी? अमृतांजन मल पाती थी? कामों में फंसी अक्सर कह देती, जा खुद अमृतांजन लगाकर लेट रहे। नहीं नहीं, बहू के पास उसे फ़ौरन पहुंचना चाहिए, वो तो दूसरे घर की बेटी है, उसे अपना घर याद आ रहा होगा। तो शायद ये भी कि उसकी माँ भी कभी थकती ज़रूर होगी ना। इन द्वंद्व जालों में उलझना ही नहीं है, सिर्फ अपना धर्म अपना घर। लीना लाओ मैं सिर दबा दूँ।
बेटा हल्के से इशारा करता है, उसे नींद आ गई है, कहीं जग ना जाए। लज्जा से पानी पानी होती वो कमरे के दरवाजे से लौट पड़ती है। फिर चौथी घंटी, छोटा बेटा, अकेला नहीं होगा वो, ज़रूर एक आध सहकर्मी या संगी साथी, नहीं तो सरे शाम से दम पर दम बजती फ़ोन की घंटियाँ। दफ्तर तो वो घड़ी के कांटे के साथ छोड़ देता है, बाकी सारा समय साइड बिजनेस, मकान बेचने खरीदने की दलाली, फ़ोन इसलिए तो लगवाया उसी ने। वो सब्जी छौंकती, चाय छानती, बराबर हाथ पोंछ पोंछ कर फ़ोन का चोंगा उठाती रहती है और छोटे के आने पर बताती है। तब भी लौटने के बाद अक्सर फ़ोन पर बात करते करते वो रिसीवर हाथ में दबा थोड़ी नाराज़गी से पूछता है, मम्मी कल नाखेकर का फ़ोन आया था, तुमने नहीं बताया? वो बताना चाहती है कि आधे लोगों का नाम सुनते सुनते तो वो गुसलखाने में घुस गया था, लेकिन कह नहीं पाती, क्योंकि छोटा सवाल दागने के बाद वापस फ़ोन पर बात कर रहा है और उसके बाद वो सीधे गुसलखाने में। यूँ भी वो हमेशा किसी रौ में बेहद जल्दबाजी में ही दिखता है। सामने वाले को जल्दी से जल्दी अपनी बात कह देने की हड़बड़ी के साथ साथ न कह पाने पर अपराध बोध में डुबोता सा। इस समय भी उसके साथ आए दोनों सहकर्मियों की नमस्ते का जवाब जल्दी से देती उसने कहा, छोटे राजन, अस्थाना, शिवम तथा सैनी के फ़ोन आए थे। अच्छा अच्छा, बेटे ने उपकृत सा करते हुए कहा है, चाय बना दो जरा तीन कप गर्मा गर्म की कॉफ़ी। उसने तीन मगों में झागदार कॉफ़ी छोटे के सुपुर्द कर दी। बालकनी पर बैठे पति के गिलास के झाग की सतह काफ़ी नीचे आ गई है, मतलब खाना दस पंद्रह या बीस एक मिनट में। लेकिन कॉफ़ी के मगों के झाग तो अभी ऊपर ही उतर आए हैं, मतलब अभी खाने को कोई जल्दी नहीं, अभी तो शेयर्स के बढ़ते घटते भावों को लेकर मुक्के मार मार कर शर्तें बधी जा रही हैं। बड़े के कमरे का दरवाज़ा भी उड़का ही है, पता नहीं वे दोनों अभी खाना चाहते हैं या देर में, या कितनी देर में। उसकी आंखें बारी बारी से मंच के तीनों कोनों से टकरा कर लौट रही हैं। कोई ऐसा समय जो सबके लिए उपयुक्त हो, तलाशने की एक बदहवासी सी, जिसमें हर एक की अधिकतम संतुष्टि हो। अक्सर दो चार मिनट की भी देर होने पर जल्दी जल्दी सब्जी गर्म करती, रोटियां सेकती और डरती रहती कि कहीं बड़ा अपने रूखे सपाट अंदाज में ये ना कह दे कि आजकल खाना लगने में बहुत देर हो जाती है, मुझे तो सुबह जल्दी उठना पड़ता है ना। या फिर ज़रा जल्दी होने पर छोटा ही फिक्रा कस दे कि भाई ऑफिस से आकर ज़रा हाथ पाँव तो सीधे करने दिया करो, एकदम गाय बैलों की तरह खाना खाना। शायद इसलिए खुद अपने से ही अनजान सारे समय कांटे पर अटकी सी वो हर किसी के आजू बाजू टेम्परेचर अंदाजती फिरती रहती है। छोटे पापा उठ गए हैं, बेटे तेरे पापा को भूख लगाई दिखती है। असल में देर होने पर मेहरन भन्नाने लगती है ना, बड़ी मुश्किल से टिकी है ये वाली। बड़े बेटे से कहेगी, बस पापा और छोटे उठ ही रहे हैं, तू कहे तो तेरा खाना जल्दी गर्म कर दूँ। पति से कहेगी, बस दोनों आ ही रहे हैं, बच्चों के साथ मिलने बैठने का यही तो एक वक्त होता है, उठ लेते तो अच्छा था।
नतीजतन वे सारे लोग उसे उपकृत कर देते हैं, एक साथ उठकर, एक साथ एक मेज पर बैठकर। वो क्यों चाहती है कि घर के सब एक साथ बैठें, एक दूसरे से कटे कटे न रहें? आखिर उसकी क्या स्वार्थ सिद्धि रहती है इसमें? घर के बाकी सब भी क्यों नहीं उसी की तरह सोचते? सिर्फ वही क्यों हर किसी का तापमान मापती फिरती है? बाकी लोग ऐसा क्यों नहीं महसूसते? अचानक कोने की मेज पर पड़े मुक्के की आवाज़ से उसकी तंद्रा टूटती है। छोटे किसी शेयर के भाव गिरने की शर्त बद रहा है। पति ने अखबार पढ़कर समेटना शुरू कर दिया है, खाना लगाने का दूसरा इशारा। लेकिन बड़े के कमरे से कोई आवाज़ नहीं। हो सकता है वे दोनों खाना लगने का इंतज़ार कर रहे हों। हो सकता है बहू अभी भी सो रही हो। आखिर सिरदर्द वाली बात, वो आवाज़ लगाए न लगाए, जाए न जाए। वो किचन के दरवाजे से लगी खड़ी है। थककर टकोरती हुई दृष्टि मंच के हर कोने से टकरा टकरा कर लौट रही है। पति के गिलास के उतरते चले जाते झाग को, कॉफ़ी के अधपिए कड़ुआते प्यालों को और बड़े बेटे के कमरे के भिड़े दरवाजों को। छोटे ने दोबारा थपकी मारकर अपनी शर्त का ऐलान किया। उसे जैसे खाने की बिल्कुल सुध नहीं है। पति ने दोबारा अखबार तहाया, गिलास खिसकाई, भूख लगाई है, उन्हें खाना चाहिए। बड़े और बहू शायद छोटे की मुक्केबाजी पर खींच रहे हों, लेकिन उन्हें भूख लग रही हो या नहीं क्या पता। शायद आज लौटते हुए कहीं अटक कर कुछ खा ही लिया हो। उसकी सारी इंद्रियां, उसकी सारी शक्ति, ऊर्जा और सामर्थ्य इस समय सिर्फ यही सोच रही थी, जैसे शरीर और मस्तिष्क की सारी धमनियों, सारी शिराओं में सिर्फ यही एक सवाल, यही एक उलझन, टकराव, अनिश्चय, खिन्नता। इस विराट अछोर अनंत ब्रह्मांड में इतने कौतुक, इतने प्रश्न, इतना ज्ञान और इतना सौंदर्य, कितने अद्भुत अपरिमित तथ्य, लेकिन उस सबसे पूरी तरह अस्पृश्य, अछूती वो। उसका वजूद इस समय मात्र कॉफ़ी के मटमैले प्यालों, बहू बेटे के उड़के दरवाजों और पति के खाली गिलास में अटका हुआ है। घुटन और बेचैनी का मिला जुला एहसास। वो किचन से कमरे में आ जाती है। सामने माँ की वही तस्वीर, झुर्रियों के बीच फूटता दुलार का सोता, खाना खा लेना, कब खाए की भूख नहीं लगी तुझे, मन नहीं कर रहा क्या? भूख, मन, जैसे नीम बेहोशी में किसी ने झिझोड़ कर एकदम खड़ा कर दिया हो। ये तो उसने सालों साल से कभी सोचा भी नहीं, उसे कब भूख लगी, कब प्यास, अभी खाना चाहती है या बाद में, आज भी उसने चाय पी या नहीं, पी तो कब, उसे कुछ याद नहीं। शायद बहुत पुराने समय से अपने ऊपर लागू की गई एक निषेधाज्ञा, एक वर्जित प्रश्न। स्थिर जल में फेंके किसी पत्थर की तरह मस्तिष्क में असंख्य अनगिनत तरंगें एक साथ उठती और विलीन होती हुई। क्या चाहती है वो? सही सही कैसे और क्या चाहती है? शायद एक जुड़ाव, मोहबंध, लेकिन जोड़े रखने की इस प्रक्रिया में खुद बिखरती जा रही है। अनवरत वो, शायद एक बहुत मोहक अतीत की गोद में दुबक कर भरपूर विश्रांति।
लेकिन वो मोहक अतीत ही तो आज वर्तमान बना हुआ है उसके सामने। फिर कहाँ क्या रीत गया है? और रीतने के बाद बचा कुचा सब कुछ एक बीहड़ भयावनी और रिक्त गुफा जैसा ही नहीं है क्या? तो छोड़ो छोड़ो अतीत वर्तमान सब, हाँ समेट लो, हथियार डाल दो। ओह, इतना आसान है क्या सब कुछ समेट सिकोड़ लेना? शायद मछली के कांटे की तरह अपने आप को फंसा देना होगा और खुद ब खुद लहूलुहान होते हुए क्रमशः जल से बाहर खींच लाना होगा। लेकिन ये महासमर, ये जल ही तो जीवन है। पुनः एक दूसरी को पछाड़ पछाड़ कर पटकती हुई लहरें शायद पछाड़े खाते खाते क्रमशः थक कर शांत हो जाती हुई। तब फिर एक निस्संग सपाट जीवन। उफ, आखिर क्या चाहती है वो? मुक्ति? किससे मुक्ति? कितनी मुक्ति? कैसी मुक्ति? पलटी वो, सिर्फ इतनी कि माँ की तस्वीर के पास रखी पुस्तकों की कतार से उसने एक पुस्तक निकाली। देखकर याद आया, कभी बहुत पहले यह पुस्तक शुरू कर अधूरे पर छोड़ देनी पड़ी थी। आज दोबारा शुरू की और चुपचाप लेटकर पढ़ने लगी। तन्मय तल्लीन वो अचानक चौंकी, सामने पति, बहू और दोनों बेटे खड़े हतप्रभ विस्मित नज़रों से उसे देखे जा रहे थे। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर सूर्य बालाजी की लिखी हुई कहानी उत्तरार्ध। आशा है कहानी आपको पसंद आई होगी। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।